नमस्कार दोस्तों जैश्रम आज के जो ये टॉप ट्विटर ट्रेंड है दिलजीत कंगना को पेल रहा है आपको लगता है कि ये कोई भी इंटलेक्शुल क्लास का लोग ट्रेंड करा सकता था खैर आगे बढ़ते हैं कंगना शेर नहीं है दिलजीत कंगना ये ट्रेंड कर रहा है मगर क्यों दिलजीत वर्सेस कंगना ये हो क्यों रहा है आईए इस बिल के बारे में समझते हैं बात करते हैं और दिलजीत को भी समझा अगर उसे कोई और लेंग्वेज नहीं आती इसके अलावे मैं अंग्रेजी प्रिफर कर सकता हूँ, हिंदी प्रिफर कर सकता हूँ दिलजीत को समझना होगा कि कंगना को पंजाबी नहीं आती है तो आपका अस्तर तो यह होता कि आप उसे हिंदी में या इंग्लिश में बात करते हैं मगर कंगना के हर एक ट्वीट का जवाब दिलजीत पंजाबी में दे रहा है इसको असभ्यता बोलते हैं, इसको अन-civilized, uncultured तरीका बोलते हैं यह डिबेट का तरीका नहीं तो हुआ यहों कि जो बिल्किस बानों है जो शाहीन बाग में बढ़ चड़ के हिस्सा ले रही थी उनको कंगना ने इधर प्रोटेस्ट करने के लिए कहा कि यह 500 रुपे ले करके प्रोटेस्ट करने जाती थी जिसको ले करके confusion यह हुआ कि एक दादी और प्रोटेस्ट करने जा रही है पंजाब में जिनके पास 12 भी यह जमीन है जिसको लेकर के दलजीत ने कहा कि वो तुमें अपने पास डौकरी रख सकती है उसके उपर कंगना ने reply किया कि करन जोहर के चम्चे तू चुप कर आपको पता है नेपोडिसम की लड़ाई में कितनी कंगना आगे निकल चुकी है उसी में करन जोहर और यह जो स्टार कीड और इन लोग को प्रमोट करती है या फिर जो चम्चे करन जोहर को उनको ढंक से मतलब ठोकती है तो उसमें एक दिलजीत भी उसी लिस्ट में से एक आता है वैसे दिलजीत हो या जैजी भी ये वेलनोन खालिस्तान समर्थक रहे हैं जैसे की हार्ड कॉर वेलनोन खालिस्तान समर्थक जानी जाती है जैसे की दीप सिंधू जो है वो जाना जाता है जिसका बरखादत ने इंटर्व्यू लिया था उसी तरह से दलजीत ने 1984 तो एक फिल्म बनाई थी जिसमें बड़े आसानी से एक प्रोपोगेंडा वाली वो पूरी की पूरी फिल्म थी उस बारे में खैर नहीं जाएंगे डिटेल्स पर आते हैं और बात करते हैं दलजीत के लिए दलजीत सुनो मेरी बात ये 20 अक्टूबर 20 अक्टूबर 2020 में पंजाब सरकार ने एक बिल पास किया है बिल में एक मुख्य क्लॉज ये है कि अगर कोई खरीदता है MSP से नीचे या पर्चेस करता है या कोई बेचे या खरीदे दोनों में से कोई भी अगर कुछ करता है तो उसको 5 साल से मतलब 3 से 5 साल तक की सजा होगी अब ये बिल पंजाब के स्टेट के अंदर पास है इसी वज़े से मैं कह रहा हूं कि सेंटर का अपलाई किया हुआ ये non MSP वाला बिल इवन प्राइवेट सेक्टर के लिए भी पंजाब में non valid हो जाता है इसलिए मैंने कहा कि मोदी सरकार के द्वारा गया लाया हुआ ये बिल applicable ही नहीं है पंजाब में तो पंजाब के किसानों को तो पहले तो सीधे मूँ चले जाना चाहिए उठके वाँ से पंजाब के किसानों को इस बिल से कोई मतलब नहीं होना चाहिए MSP की लड़ाई है ना MSP की लड़ाई तो पंजाब सरकार के एक विधेक के नुसार जो 2020 में है उसी वाज़े से पहले ही आ गया है तो MSP वाली बात ही अपनी है पंजाब के किसानों को तो MSP मिलेगा ही मिलेगा पंजाब के अंदर जब तक वो बेचेंगे तब तक लेकिन पंजाब के किसान अगर हरियाना में जाकर के बेचना चाहते हैं पंजाब के किसान अगर चन्नाई में जाके बेचना चाहते है मोधी सरकार के लाय हुए बिल के तरफ क्योंकि अगर मोधी सरकार का बिल वो मानेंगे तब ही तो जाकर के वो हरियाना में चन्नाई में बैंगलूरों में बेच पाएंगे वहां की मंडियों में, तो वहां पर MSP की गारंटी नहीं, भाई इसमें ख़बा होने वाली कौन सी बात है, तुम मत मानो ना बिल, तुम मोधी सरकार की बिल मत मानो, तुम पंजाब में ही बेचो, पंजाब में ही खरीदो, जो करना है करो, MSP तो मिली रहा है, फिर ये विद् पात्रिभासा तो हिंदी है न, इसके बारे में हम डिटेल्ड कभी बनाएंगे कि खालिस्तान जो थे समर्थक, वो हिंदी के कितने बड़े विरोधी थे और हिंदूओं को इसी वज़े से क्यों मारा था, वो कभी डिटेल्ड हम बात करेंगे, अभी stick to the topic, अब बात कर लेत हैं कि कॉंग्रेस, पहले तो पंजाब के किसान वास चले जा, दूसरी बार, अगर वहां पे कॉंग्रेसी देखें, तो उसको पटक के ठोकिए, पूछिए क्यों, ये सुना देता हूँ, जब किसान होता है और बेचना जाता है, तो उसके पास कोई मार्केट नहीं है, उसक कि यहाँ पे विरोध के लिए डटे हुए हैं दिल्ली के बॉर्डर पे, आप समझ रहे हैं? किसानों को मिल रहा है, फिर किसानों के लिए तो मोदी सरकार ने अच्छा बिल किया है ना, फिर विरोध क्यों कर रहे हो, यार कॉंग्रेसी? बाकी बिचॉलियों को चले जाता है आप विकक्ष के मेता और विवक्ष दर्वों को ये चाह करना है, कि वो किसान के साथ है या बिचॉलियों के साथ है? दोस्तों अभी ही आपने देखा होगा कि राहूल गांधी एक वीडियो में कहते हैं कि भारत का किसान जो है, वो कहां जाएगा, मोदी जी का एरोप्लेन तो पकड़ेगा नहीं, मोदी जी का हेलिकॉप्टर तो पकड़ेगा नहीं, किसान को तो अपने खेद से बाहर निकल कि अपनी अनाज बेचना है, मेसपी बेचना है, ए राहूल गांधी तुम पागल हो, बवचट हो, बवरा हो, तुम CWC के मीटिंग में थे की नहीं, जब ये बिल का मसौधा कॉंग्रेस ने तयार किया होगा, या जब भासन में दे रहे थे ये कपिल सिब्बल सदन के और वो तो पूरा का पूरा ये मंडी सिस्टम ही खतम कर रही थी, मोधी सरकार ने मंडी सिस्टम को तो टच ही नहीं किया है, बोला सरकारी मंडी जब कित्तस रहेगी, जब कि कपिल सिब्बल के अनुसार तो सरकारी मंडी से तमाम भी चौली है, गायब, खतम, खतम, वो तो अगर किसान प्रोटेस्ट करना चाहते हैं तो पहले तो ये खालिस्तानियों को उसमें से बाहर निकाल दीए दूसरी बात ये योगे अंदर यादा और टाइप के लोगों को भी हटा जीएगा वो भी मैं साबित करता हूँ तीसरी बात इस बिल में जितना प्रोटेस्ट कर र हैं और पंजाब एस्टेट चुकि ये कैसा बिल अल्रेडी पारित कर चुकि उस वज़े से ये बिल नॉन वैलिड हो जाता है पंजाब सरकार के पंजाब एस्टेट के अंदर समझ गया तो कंगना ने क्या वाकई पंजाब की दाधी के बारे में कुछ कहा था नहीं ये ये पंजाब के किसानों के समर्थन में प्रोटेस्ट में उस मुद्धे पे जहां पंजाब में ये बिल ही लागू नहीं हो पा रहा है आप समझ रहें बात को यानि बिना मतलब का है हम प्रोटेस्ट करेंगे क्या करोगे जीवन में प्रोटेस्ट करेंगे जितनी बॉर्डर प कुछ खरीदना चाहते हैं, तो आप क्या MSP देखेंगे या और कुछ देखेंगे, मैं आपको तीन च्वाइस देता हूं, क्या आप डव, लक्स, लाइपवाइस, तीनों तो साबून है, जैसे धान होता है, वैसे तीनों साबून है, नहाने वाला साबून है, क्या आप तीनों को एक ही प्रैस में खरीदना चाहेंगे, खरीद लेंगे, नहीं खरीदेंगे, मेरा दावाइस आप नहीं खरीदेंगे, उसी तरह से, ये दिलजीत जैसे लोगों को पता ही नहीं है, धान की कितने किसमे होती है, यहां तो अर्वा और उसना का सेम रेट तो इन चावलों का तो रेट सेम नहीं होता, तो फिर उसका कैसे सेम रेट कर देंगे, आप इस थिवरी को समझ लीजिए, उसी तरह से बासमती है, सोना है, अलग-अलग धान की किसमे है, अब आप यह बताईए, कि क्या संभव है सभी धान को MSP पे या एक ही रेट पे खरी तो MSP पे आभी भी खरीद रही है, सरकार ने तो मंडी खतम ही नहीं किया है, यह प्राइवेट प्लेयर्स में आप करें जब अरदस्ती की MSP भुसा के लेकि आए, यह संभव नहीं है, और इस परकार से काम होता नहीं है, दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो ल विबसाइट लौंच कर रहे हैं, उसके उपर काम हो रहा है, और उसके बाद आप डारेकल विबसाइट के द्रू जूर जाएंगे, और इतना इसलिक होगा आपको उसी के अंदर, विबसाइट के अंदर जूरने के बाद, मैं आपको असाइन कर सकूँ गा, वहां के लिए का कारिभार जश्रा